दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे lactare capsule के बारे में। जानेंगे भाई ये किस टाइप की दवा होती है, ये जो स्तनपान करवाती माँ को क्यों दी जाती है, प्रेगनेंसी के बाद जो डिलीवरी होती है जिसके बाद बच्चे को दूध पिलाना पड़ता है, उन दौरान ये क्यों दिया जाता है, किस तरह से ये breastfeeding के दौरान माँ को मदद करता है या इसके कोई नुकसान होते हैं, डोज क्या होती है, किस तरह से दिया जाता है, सब कुछ जानेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। देखिए भैया, lactare एक कैप्सूल फॉर्म में भी आता है, पाउडर फॉर्म में भी आता है, यानी ग्रेन्यूल्स भी आता है और कैप्सूल भी आता है। दोनों ही आयुर्वेदिक चीज़ है, कोई भी यूज कर सकता है, कोई साइड इफेक्ट नहीं होती, लेकिन बस इसकी डोज पता होनी चाहिए और इसके बारे में पता होना चाहिए कि भाई जब डॉक्टर ने दिया है तो क्यों दिया है। तो breastfeeding के दौरान जब माँ को स्तनपान कराए, जब माँ स्तनपान करवाती है बच्चे को, तब माँ को ये दिया जाता है, यानी माँ को दिया जाता है, बच्चे को नहीं। तो माँ इसका यूज करती है, कब करती है? जब बच्चे को दूध पिल-, पिलाना पड़ता है। देखिए कई बार क्या है कि डिलीवरी के बाद ना कुछ महिलाओं में देखा गया है कि दूध में कमी रहती है, बाहर से डब्बे वाला दूध पिला बच्चे को पिलाना पड़ता है, या माँ के स्तन में इतना दूध नहीं कि बच्चे को पिला सके, तो वहां पर फिर बच्चे को अगर दूध नहीं मिलेगा तो बच्चे को कई तरह की बीमारियां लग सकती है, इम्यून सिस्टम वीक हो सकता है। क्योंकि जितने भी प्रोटीन्स मिनरल होते हैं ना, वो शुरुआत के छः महीने तक बच्चे को माँ के दूध से ही मिलती है। तो माँ को दूध अगर कम आ रहा है तो उसका जो जिम्मेदार होता है ना, वो prolactinharmone होता है, prolactinharmone. तो प्रोले-, prolactinharmone ही माँ के स्तनों के अंदर दूध को बनाता है। एक्चुअली दोस्तों prolactinharmone को पिट्यूटरी नामक एक ग्रंथि बनाती है, एक ग्लैंड बनाता है। ब्रेन के अंदर महिलाओं के पिट्यूटरी नामक एक ग्लैंड होता है, यानी ग्रंथि होती है, जो कि prolactinharmone का निर्माण करती है। तो वहां पर ये, ये पिट्यूटरी इस हार्मोन को तभी बनाती है जब माँ के डिलीवरी के बाद जब, अ, जो स्तनपान कराना होता है तभी ये बनाती है, ऐसा नहीं बनाती, ठीक है। अगर ऐसे बनाएगी तो पिट्यूटरी ग्रंथि के अंदर कैंसर हो सकता है। अगर ये prolactin ज़्यादा बनाने लगती है तो ये खराब हो जाती है, फिर इसकी एमआरआई वगैरह करानी पड़ती है। लेकिन ऐसा नहीं है, जब आयुर्वेदिक चीज़ें देते हैं ना तो ये उतना ही बनाती है जितना जरूरत हो, अदरवाइज नहीं बनाती है, ठीक है। तो इसकी मदद से prolactinharmone को बढ़ाया जाता है। अगर ये कम बनाना है ना तो वहां पर कई बार क्या है दोस्तों, महिलाएं ना इतने स्ट्रेस में होती है, एंजाइटी में होती है, तनाव में होती है, नींद में कमी रहती है, तो वहां पर फिर ये काम नहीं करती, ये फोकस से काम करती है। जब तक महिला का फोकस, जब म-, महिला दूध पिलाती है बच्चे को तो एकदम फोकस से अगर बच्चे को दूध पिलाएगी, एक, एक तो होता है कि दूध पिला रही है और किसी से बात भी कर रही है तो ये इतना फोकस नहीं रह पाता, एकदम फोकस के साथ बच्चे को दूध पिलाना पड़ता है एकदम शांत माहौल में, तब जाके ये एक्टिवेट होती है और इस हार्मोन को रिलीज करती है, जिसको कहते हैं prolactinharmone. तो prolactinharmone माँ के स्तनों के अंदर दूध को बढ़ाता है, जिससे कि बच्चे को दूध मिलता है। अगर बच्चे में दूध की कमी यानी स्तन में दूध की कमी है तो prolactinharmone की कमी है।
अभी तीस कैप्सूल का दो सौ नब्बे रुपये का आता है। देखिए भैया, इसके अंदर आयुर्वेदिक ही इंग्रेडिएंट आते हैं, जैसे कि इसके अंदर आता है शतावरी, ठीक है, इसके अंदर आता है अश्वगंधा, इसके अंदर आता है मेथी, इसके अंदर आता है लहसुन यानी गार्लिक आता है। अब देखिए भाई, शतावरी जो होता है ना, ये हार्मोन हार्मोनल इम्बैलेंसिंग चलता है। जैसे कि अगर हार्मोनल इम्बैलेंस ही है, कई तरह के हार्मोन होते हैं महिलाओं में, अगर उनकी इम्बैलेंस तो उसको रिस्टोर करता है, बैलेंस करता है। अश्वगंधा स्ट्रेस को कम करता है, जैसा मैंने कहा स्ट्रेस लेवल बढ़ने से भी ये prolactin हार्मोन में कमी आ जाती है, तो स्ट्रेस एंजाइटी को कम करता है। मेथी milk production को बढ़ाता है और लहसुन जो होता है ये लॉन्ग टाइम तक बढ़ाता है। तो इन तरीके से ये काम करता है, इसके अंदर ये इंग्रेडिएंट पाए जाते हैं। अब इसकी जो डोज होती है दोस्तों, ये एक दो कैप्सूल दिन में दो से तीन बार लिया जाता है, यानी एक कैप्सूल दिन में दो से तीन बार भी हो सकता है, दो कैप्सूल सुबह, दो कैप्सूल शाम में, दो कैप्सूल रात, इस तरह के भी हो सकता है। ज़्यादातर देखा गया है कि एक कैप्सूल दिन में दो से तीन बार दिया जा सकता है। तो इस तरीके से करता है, साइड इफेक्ट वगैरह करते नहीं है, कम से कम तीन चार वीक तक ये देना पड़ता है, उसके बाद सही मात्रा में milk production होने लगता है। तो कहने का मतलब है, कोई भी माँ हो अगर बच्चे को स्तनपान करवा रही है तो एक अच्छे वातावरण में ज़्यादा कोई वहाँ होना नहीं चाहिए और एक फोकस के साथ बच्चे को दूध पिलाना चाहिए, जिससे कि दूध बन सके और ये हार्मोन रिलीज हो सके। तो ध्यान रखिएगा, ज़्यादा बातचीत नहीं करनी है, अकेले रह के बच्चे को दूध पिलाना है, ध्यान रखिएगा। तो संपूर्ण रिव्यू था lactare capsule के बारे में। बहुत बहुत धन्यवाद।